Hey guys, welcome back to my channel. Hope you all are doing well. तो Ganesh chaturthi के अवसर पे मैं आज Mawa Modak बनाने वाली हूँ जो आपको ज़रूर पसंद आएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मोदक बनाने के लिए सबसे पहले हम डो रेडी करेंगे। उसके लिए मैंने दो Cup maida लिया है और वन फोर्थ Cup oil लिया है मोयन देने के लिए। तो थोड़ा-थोड़ा ऑयल डालकर हम मैदे में मिक्स करेंगे। इकट्ठा ऑयल नहीं डालना है, नहीं तो लम्स बन जाएंगे। अब इस तरह से हम मिक्स करने के बाद जब हम इसकी मुट्ठी बनाएंगे तो इतनी हद तक ये बाइंड होना चाहिए और वो बिखर जाना चाहिए। तो इस तरीके से हमें मोयन देना है। फिर हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका कड़ा डो रेडी करेंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सॉफ्ट डो रेडी नहीं करना है, थोड़ा कड़ा होना चाहिए डो। तो इस तरीके से हमारा डो बन के रेडी हो गया है। इस तरीके का डो होना चाहिए और इतना कड़ा होना चाहिए। अब इसको हम आधे घंटे के लिए ढक के रख देंगे। जब तक हमारा डो रेस्ट कर रहा है तब तक हम मावे का मिक्सचर बना लेते हैं। मैंने डेढ़ लीटर full cream milk का, अ, मावा घर पे ही निकाला है। उसमें थ्री फोर Cup sugar मिलाई, दाने वाली शुगर मिलाई है, पाउडर नहीं, ये आप मिला सकते हैं पाउडर शुगर भी। तो इस तरीके से हम मिक्स करेंगे। ये देखिए, इसको थोड़ा सा शक्कर मेल्ट होने में वक्त लगेगा, तीन चार मिनट लगेंगे तो शक्कर मेल्ट हो जाएगी। तो ये देखिए हमारी शक्कर मेल्ट हो गई है, मिक्सचर थोड़ा सा गीला हो गया है। अब काजू बादाम और पिस्ता मैंने पीस के रखा था, तो ये ड्राई फ्रूट मैंने मिलाया है। आप चाहे तो कोई दूसरा ड्राई फ्रूट भी मिला सकते हैं। साथ में chironji, किशमिश और नारियल भी ग्रेट करके रखा था, इन्हें भी मिक्स कर दिया। dry fruits आपके ऊपर है, आप जो जो मिलाना चाहते हैं, जो पसंद है वो मिला सकते हैं। अब इसको एक दो मिनट चलाएंगे, ज़्यादा देर तक नहीं चलाना है इस तरीके से। और इसमें मैं पिसी इलायची भी डाल दे रही हूँ। मैंने पिसी इलायची का फ्लेवर दिया है, आप कोई और फ्लेवर भी दे सकते हैं। अब इस मिक्सचर को हम थोड़ा सा ठंडा करने के लिए रखेंगे। अब डो को आधा घंटा हो गया है रेस्ट करते और हमारा मावा मिक्सचर भी ठंडा हो चुका है। अब इस डो को फिर से हम हाथों से अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, कड़े हाथ से, और फिर इसकी हम छोटी-छोटी डो बॉल्स रेडी करेंगे। बहुत बड़ी डो बॉल्स नहीं रेडी करनी क्योंकि हमें इसकी छोटी-छोटी पूड़ियाँ बनानी है पहले। तो इसको इस तरीके से हाथों में प्रेस करके लंबा करेंगे और फिर छोटी-छोटी इसके पोर्शंस कट करेंगे। ये देखिए, इतने इतने साइज़ के पोर्शंस कट करने हैं। और फिर इसको इन ए, एक पोर्शन को उठा के हम हाथों के बीच में अच्छे तरीके से प्रेस करते हुए इसकी चपटी लोई बनाएंगे और इस तरीके से हम बेलेंगे। तो जो बेलन का प्रेशर है वो कॉर्नर्स में बराबर पड़ना चाहिए, सिर्फ बीच में ही नहीं पड़ना चाहिए, नहीं तो बीच से पतली हो जाएगी पूड़ी और इसका मटेरियल, मावा का मटेरियल बिखर जाएगा घी में तलने के समय, तो आपका पूरा ख़राब हो जाएगा घी। तो साइड्स में अब इसके पानी लगाएंगे जिससे कि सीलिंग अच्छे तरीके से हो सके, इसका मिक्सचर निकले नहीं बाहर। अब सेंटर में इसमें थोड़ा सा मावा लेके हम रखेंगे और इस तरीके से इसको उठाते हुए फोल्ड करते जाएंगे, इसके प्लेट्स बनाते हुए फोल्ड करते जाएंगे, इस तरीके से फोल्ड करेंगे। और अब इसके टिप में प्रेशर डा-, डालते हुए अच्छे तरीके से थोड़ा सा ट्विस्ट भी करेंगे ऊपर के टिप को। ये देखिए इस तरीके से। तो देखिए कितना बढ़िया मोदक बन के रेडी हुआ है, बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। ये देखिए, तो अब हम दूसरा भी एक बना लेते हैं।
अब हम दूसरे डो बॉल को भी बेलना स्टार्ट करेंगे। साइड्स में ज़्यादा प्रेशर देते हुए सेंटर में ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, क्योंकि जब हम इसको तलेंगे मावा डाल के तो वो एकदम से स्टीम फैलती है और फटने का चांस रहता है। अब हम साइड में पानी लगा के इसकी सीलिंग करेंगे। आप चाहे तो हाथ से चाहे ब्रश से पानी लगा सकते हैं। अब फिर इसमें हम मावे का मिक्सचर रखेंगे सेंटर में और इसके साइड्स को इस तरीके से ऊपर उठाते हुए, फोल्ड करते हुए एक साथ ले आएंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब फिर इसके टिप को पकड़ेंगे और थोड़ा सा ट्विस्ट करते हुए और प्रेशर डालते हुए ताकि ये सीलिंग अच्छे से हो, इसको ये देखिए कॉर्नर टिप को इस तरीके से ट्विस्ट कर दिया। ये देखिए कितना बढ़िया मोदक रेडी हो गया। इस तरीके से हम सारे मोदक को रेडी कर लेंगे।
ये सारे मोदक बन के रेडी हो गए हैं। अब हम इन्हें डीप फ्राई कर लेंगे। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में घी ले लिया है और ये कढ़ाई साइड से थोड़ी काली लग रही है क्योंकि ये लोहे की है और इसको लो फ्लेम पे हमने रखा है। अब इसमें एक एक करके मोदक डालेंगे। मैं सिर्फ तीन ही मोदक डाल रही हूँ क्योंकि कढ़ाई छोटी है। इसको एकदम से चलाना नहीं है, हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इसको धीरे से पलटना है। तो ये देखिए हमारे बढ़िया गोल्डन ब्राउन सिक गए हैं सारे मोदक। इनको निकाल लेंगे। बहुत ही बढ़िया सिके हैं और बहुत अच्छे दिख रहे हैं सिकने के बाद। तो इस तरीके से हम सारे मोदक को डीप फ्राई कर लेंगे। तो ये हमारे सारे मोदक डीप फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे।
तो देखिए हमारे ये गणपति के लिए शुद्ध मावा के मोदक रेडी हो गए हैं। बहुत ही खूबसूरत दिख रहे हैं और बहुत प्योर हैं क्योंकि घर की सारी चीज़ के बने हैं। और देखिए इसकी आउटर कवरिंग भी बहुत क्रिस्पी है। ये मैं आपको दिखा रही हूँ इसकी आवाज़ और बहुत ही बढ़िया है। इसको मैं तोड़ के भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए
कितनी बढ़िया फीलिंग है अंदर की, बिल्कुल प्योर। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और इस रेसिपी को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ में बेल बटन भी दबाइए। तो मेरी अगली रेसिपी तक के लिए टेक केयर, नमस्ते, बाय बाय।